Hello Students, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel Abhay Excel computer. Students, सबसे पहले आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी ने मेरे लिए इतनी प्रेयर की, इतनी दुआएं की और आपकी दुआओं की वजह से एक बार फिर से मैं स्वस्थ होकर आपके सामने हूं। स्टूडेंट्स, ऑपरेशन होने की वजह से कुछ दिनों से आपकी क्लासेस रेगुलर नहीं थी, लेकिन अब मैं बिल्कुल फिट हो चुका हूं और आपकी ट्रिपल सी की क्लासेस रेगुलर होंगी। पर डे आप कमेंट्स भी कर रहे थे, पर्सनल मैसेज भी कर रहे थे कि सर क्या हुआ, किस रीजन की वजह से आप क्लासेस नहीं ले रहे हैं। तो स्टूडेंट्स, अब बिल्कुल फिट हूं और आपके सामने रेगुलर क्लासेस होंगी। आप सभी जानते हैं कि September का एग्जाम स्टार्ट होने वाला है और प्रेजेंट टाइम पे सबसे बड़ा क्वेश्चन आपके मन में ये है कि September का एग्जाम कब से स्टार्ट होगा, साथ ही साथ September exam में कोई बदलाव तो नहीं हुए हैं, क्या September exam में negative marking हो गई है और September exam का एडमिट कार्ड कब आएगा। तो आज हम शुरू करते हैं इन्हीं टॉपिक से कि September का एग्जाम कब से स्टार्ट होगा और क्या चेंजिंग हुई है, कैसे क्वेश्चंस इस बार एग्जाम में आएंगे। स्टूडेंट्स, आप सभी जानते हैं कि न्यू पैटर्न पे ही एग्जाम होने वाला है। अब एमएस ऑफिस से बिल्कुल भी क्वेश्चंस नहीं आने वाले। इससे पहले एग्जाम में डाउट था कि एमएस ऑफिस से क्वेश्चन आएंगे या फिर Libre office से आएंगे, लेकिन एग्जाम होने के बाद सारे डाउट क्लियर हो चुके हैं। अब एग्जाम में Libre office से ही क्वेश्चंस आएंगे और इन क्वेश्चंस की संख्या भी अधिक होगी। एग्जाम में पैंतीस से चालीस क्वेश्चंस पिछली बार Libre office से ही आए थे। एक सबसे बड़ी चेंजिंग ये देखने को मिली कि ट्रू एंड फॉल्स के क्वेश्चंस बहुत कम हो गए। पहले क्या था कि पचास क्वेश्चंस या पचास से थोड़ा कम ट्रू एंड फॉल्स के क्वेश्चंस रहते थे, लेकिन इस बार एग्जाम में क्या हुआ कि मैक्सिमम बीस क्वेश्चंस ही ट्रू एंड फॉल्स के आए। किसी किसी के एग्जाम में तो चार या पांच क्वेश्चंस ही ट्रू एंड फॉल्स के आए थे और किसी भी प्रकार की negative marking अभी नहीं है। बहुत सारे लोगों को कंफ्यूजन है और पर डे आप कमेंट भी करते रहते हैं कि सर क्या ट्रिपल सी एग्जाम में negative marking हो गई है या कब से होने वाली है। तो अभी ऐसी कोई भी नोटिस नहीं है कि ट्रिपल सी एग्जाम में negative marking कब होगी। स्टूडेंट्स, पिछली बार भी मैंने आपको बताया था, जो एग्जाम डेट आपको मैंने बताई थी उसी एग्जाम डेट के अकॉर्डिंग आपका एग्जाम स्टार्ट होगा। तो इस बार भी आइए देख लेते हैं कब से एग्जाम आपका स्टार्ट होगा। स्टूडेंट्स, September की ऑनलाइन क्लासेस कल से स्टार्ट होगी, जिसकी टाइमिंग होगी शाम को आठ बजे। आप सभी लोग इस ऑनलाइन टेस्ट में पार्टिसिपेट करिए, क्योंकि आपको एक अच्छी सी तैयारी करनी है। तो आपको एग्जाम से पहले ये देखना है कि आपकी कितनी तैयारी हुई और एग्जाम में कैसे क्वेश्चंस आएंगे, ये सभी आपको हमारी ऑनलाइन क्लास में, ऑनलाइन टेस्ट की जो क्लास होगी वो रेगुलर होगी, उसमें आपको सभी प्रकार के सभी पैटर्न के क्वेश्चंस मिलेंगे, जिससे आपकी एक अच्छी तैयारी हो जाएगी।
Students, इस बार जो ट्रिपल सी का एग्जाम है वो मेरे अकॉर्डिंग सात सितंबर से स्टार्ट होगा। यहां पे अगर आपको एडमिट कार्ड देखना है तो उसके लिए आप student nilet dot G O V dot in पे विजिट करेंगे तो वहां पर आपको एडमिट कार्ड का ऑप्शन मिल जाएगा और वहां पे एग्जामिनेशन ईयर का ऑप्शन होगा। यहां से आप एग्जामिनेशन ईयर दो हज़ार उन्नीस सेलेक्ट कर लेंगे और एग्जामिनेशन नेम में यहां पर जब एडमिट कार्ड आ जाएगा आपका तब यहां पर सितंबर दो हज़ार उन्नीस शो करेगा। सेलेक्ट करने के बाद आप अपना एप्लीकेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ पुट करेंगे। Students, date of birth put करने में आपको दिक्कत होती है तो उसके लिए बगल में यहाँ पे कैलेंडर का ऑप्शन दिया है, यहां से आप अपनी डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लेंगे। क्या होता है कि आप एक इनवैलिड डेट ऑफ बर्थ का फॉर्मेट पुट करते हैं जिसकी वजह से यहां पर आप अपना एडमिट कार्ड नहीं देख पाते। अब ये देखते हैं कि एग्जाम किस डेट से स्टार्ट होगा। तो स्टूडेंट्स, ट्रिपल सी एग्जाम की जो डेट होती है वो लगभग ये मानी जाती है कि हर महीने के फर्स्ट सैटरडे से स्टार्ट होगी, लेकिन ये कोई फिक्स नहीं है, इसमें लगातार चेंजिंग होती रहती है। तो आइए देखते हैं कि सितंबर में एग्जाम किस डेट से स्टार्ट हो। तो स्टूडेंट्स, सितंबर का जो एग्जाम है यहाँ पे जूम करके आपको हम दिखाते हैं कि सितंबर का एग्जाम जो है उसका फॉर्म एक जुलाई से इकतीस जुलाई के मध्य फिल किया गया था और इसका जो एग्जाम है वो फर्स्ट सैटरडे ऑफ सितंबर अर्थात महीने के पहले शनिवार से शुरू होगा। तो आप कैलकुलेट कर सकते हैं कि मंथ का पहले सैटरडे कब है। तो मेरे अकॉर्डिंग एग्जाम इस बार सात सितंबर से स्टार्ट होगा, जिसका एडमिट कार्ड लगभग तीस या इकतीस अगस्त तक आ जाएगा। कुछ लोगों का एडमिट कार्ड उसी वक्त डाउनलोड हो जाता है और कुछ के एडमिट कार्ड को डाउनलोड होने में एक से दो दिन का समय लगता है। तो आप आराम से वेट करिएगा और एडमिट कार्ड आने के बाद आप हमें जरूर बताइएगा कि आपका एग्जाम किस डेट को है और आपका सेंटर कहाँ है। स्टूडेंट्स, कल से जो ट्रिपल सी की क्लासेस हम स्टार्ट कर रहे हैं उसे आप जरूर फॉलो करिए। पिछली बार भी एग्जाम में हमारी वीडियो से बहुत सारे क्वेश्चंस आए थे। कुछ लोगों ने तो ये भी कह दिया कि सर आप ट्रिपल सी के भगवान हैं, सभी क्वेश्चंस आपके वीडियो से आए थे। तो ऐसा कुछ भी नहीं है, मैं कोई भगवान नहीं हूं। ये है कि मैंने जो क्वेश्चंस गैस किए थे वही आपके एग्जाम में आए थे। बहुत सारे लोग ऐसे भी थे जिन्होंने कमेंट किया कि सर आपके वीडियो से कोई भी क्वेश्चंस नहीं आए थे। तो अब एग्जाम है, किसी के एग्जाम में सारे क्वेश्चंस आ गए और किसी के एग्जाम में कोई भी क्वेश्चंस नहीं है। तो स्टूडेंट्स, कल से शाम को आठ बजे रहिएगा आप तैयार, होंगे हम आपके साथ लाइव। स्टूडेंट्स, अगर आपको कोई भी जानकारी चाहिए तो आप हमें मेल भी कर सकते हैं। हमारी मेल है Abhay Excel computer at rate Gmail dot com. इसके अलावा आप फेसबुक या इंस्टा, टेलीग्राम कहीं पे भी Abhay Excel computer search box में आप सर्च करेंगे तो वहां पे आपको मैं मिल जाऊंगा। वहां से आप कोई भी जानकारी चाहते हैं तो आप हमें मैसेज कर सकते हैं, मैं आपका रिप्लाई जरूर करूंगा। Thanks, फिर मिलते हैं कल शाम को आठ बजे, जिसमें होंगे हम कुछ ऐसे क्वेश्चंस के साथ जो September exam में आने वाले हैं।